Hello viewers, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम कल के लिए कुछ intraday stocks के बारे में बात करेंगे। अगर आप कोई भी डिटेल को मिस नहीं करना चाहते तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रह सकते हैं। तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं। For multibagger stocks recommendation, swing momentum trades, stock portfolio creation, contact us at stock pro tips at the rate Gmail dot com.
आज के ट्रेडिंग सेशन में फिर से लुपिन में गिरावट का सिलसिला जारी रहा और इसने एक पॉइंट चार दो परसेंट के डाउनसाइड के साथ सात सौ अड़सठ पे अपना क्लोजिंग दिया है। हम इसके ऑर्डर बुक पे करंटली सेलर साइड में तीन हज़ार दो सौ पचास शेयर्स को देख सकते हैं। इस वजह से कल ये फिर से गैप डाउन ओपन हो सकता है। आगे अगर हम इसका टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आप इसके सुपर ट्रेंड इंडिकेटर और इसके वीवैप वैल्यू पे एक स्ट्रॉन्ग बियरिश सिग्नल को देख पाएंगे। ये अपने वॉर्टेक्स इंडिकेटर और एम ए सी डी इंडिकेटर में एक बियरिश क्रॉसओवर को फॉर्म कर चुका है। इस वजह से कल इसमें और ज़्यादा गिरावट आ सकती है, तो आप कल के लिए इसे सेल साइड के लिए कंसिडर कर सकते हैं। आज का जो दूसरा शेयर है वो है कोटक महिंद्रा बैंक लिमिटेड। आज इसमें भी गिरावट का ट्रेंड जारी रहा। इसने लगभग एक पॉइंट आठ चार परसेंट के डाउन साइड के साथ बारह सौ सोलह पॉइंट एक पाँच पे अपना क्लोजिंग दिया है। हम करंटली इसके सेलर साइड में पाँच हज़ार से भी ज़्यादा शेयर्स को देख सकते हैं। इस वजह से कल इसमें और ज़्यादा गिरावट आ सकती है। आगे अगर हम इसका टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो हम इसके भी सुपर ट्रेंड और वीवैप इंडिकेटर्स में एक स्ट्रॉन्ग सेल कॉल को जनरेट होता हुआ देख पाएंगे। ये अपने वॉर्टेक्स इंडिकेटर और एम ए सी डी इंडिकेटर में एक बियरिश क्रॉसओवर को फॉर्म कर चुका है। इस वजह से कल ये और नीचे की ओर मूव कर सकता है, तो आप इसे भी कल सेल साइड के लिए कंसिडर कर सकते हैं। सीमेंस लिमिटेड में आज एक पॉइंट दो परसेंट का एक डाउन साइड हमें देखने को मिला है और इसने आज नौ सौ उन्यासी पॉइंट ज़ीरो पाँच पे अपना क्लोजिंग दिया है। अगर हम इसके डिलीवरी परसेंटेज को देखें तो ये आज चौबीस पॉइंट तीन सात परसेंट रहा, जो कि काफ़ी कम मानी जा सकती है। आगे अगर हम इसका टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आपको इसके वॉर्टेक्स इंडिकेटर और एम ए सी डी इंडिकेटर में बियरिश क्रॉसओवर फॉर्म होता हुआ दिख जाएगा और हम इसके हिस्टोग्राम को भी नेगेटिव साइड में देख सकते हैं। यहाँ पे आप इसके सुपर ट्रेंड इंडिकेटर में आज एक बेरिश ट्रेंड को कंटिन्यू होता हुआ देख सकते हैं। इस वजह से कल ये और ज़्यादा गिर सकता है, तो आप कल के लिए इसे सेल साइड के लिए कंसिडर कर सकते हैं।
आज डी मार्ट में लगभग one point seven nine percent का एक डाउन साइड हमें देखने को मिला है और इसने आज fourteen hundred fifty point one five पे अपना क्लोजिंग दिया है। हम करंटली इसके सेलर साइड में two thousand seven hundred ninety six shares को भी देख सकते हैं। इस वजह से कल ये गैप डाउन ओपन हो सकता है। आगे अगर हम इसका टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आप इसके सुपर ट्रेंड इंडिकेटर में एक स्ट्रॉन्ग बियरिश सिग्नल को देख पाएंगे। आज इसने अपना वी वैप वैल्यू जो कि fourteen hundred sixty one point three eight है उसके काफी नीचे फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी पे अपना क्लोजिंग दिया है, तो इसमें भी एक सेल कॉल जनरेट हो रहा है। हम इसके वॉर्टेक्स इंडिकेटर और एम ए सी डी इंडिकेटर में भी एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड को देख सकते हैं। इस वजह से कल इसमें और ज़्यादा गिरावट आ सकती है, तो आप इसे भी कल सेल साइड के लिए कंसिडर कर सकते हैं। आज टी सी एस में लगभग कारोबार फ्लैट रहा। आज इसने intraday में two thousand seventy four point nine five पे अपना हाई बनाने के बाद two thousand fifty eight point one पे अपना क्लोजिंग दिया है। आज इसमें कारोबार अच्छा रहा और हम इसमें आज तिरेपन परसेंट से भी ज़्यादा शेयर्स को डिलीवर होता हुआ देख सकते हैं। इस वजह से कल इसमें और ज़्यादा उछाल आ सकती है। आगे अगर हम इसके टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आप इसके सुपर ट्रेंड इंडिकेटर में एक स्ट्रॉन्ग बुलिश सिग्नल को देख पाएंगे और यहाँ पे आप इसके वॉर्टेक्स इंडिकेटर में भी एक बुलिश सिग्नल को देख सकते हैं। इस वजह से कल इसमें और ज़्यादा उछाल आ सकता है, तो आप कल के लिए इसे बाई साइड के लिए कंसिडर कर सकते हैं। आज मैकडोवल्स में कारोबार अच्छा रहा। इसने आज three point zero two percent की अपसाइड के साथ five hundred forty one point two five पे अपना क्लोजिंग दिया है। आज इसमें लगभग अड़तीस परसेंट से भी ज़्यादा शेयर्स डिलीवर हुए हैं, जो कि इसमें आज स्ट्रॉन्ग कारोबार को दर्शाते हैं। आगे अगर हम इसके टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आप इसके सुपर ट्रेंड इंडिकेटर और वी वैप वैल्यू पे एक स्ट्रॉन्ग बाय कॉल को देख सकते हैं। ये अपने वॉर्टेक्स इंडिकेटर और एम ए सी डी इंडिकेटर में भी एक बुलिश क्रॉसओवर को फॉर्म कर चुका है। इस वजह से कल इसमें और ज़्यादा उछाल आ सकता है, तो आप कल के लिए इसे बाई साइड के लिए कंसिडर कर सकते हैं।
अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो यहाँ आपको intraday trade setup के अलावा daily market updates, value investing, personal finance, portfolio management और intraday और स्विंग ट्रेड रिलेटेड बहुत सारे स्ट्रेटेजीज मिल जाएंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इस रेड कलर के बटन को क्लिक करके और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे।
निफ्टी में एक ज़बरदस्त गैप अप ओपनिंग देखे जाने के बावजूद लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आए हुए गिरावट की वजह से इसमें लगभग अट्ठाईस पॉइंट का एक डाउन साइड देखा गया और इसने ten thousand eight hundred six point six five पे अपना क्लोजिंग दिया है। आगे अगर हम कुछ मेजर ग्लोबल इंडाइसेस की ओर रुख करते हैं तो हम करंटली डाउ जोन्स को चौहत्तर पॉइंट्स, एस एंड पी पाँच सौ को छह पॉइंट्स और हम नैस्डैक को करंटली चौदह पॉइंट के डाउन साइड पे मूव करता हुआ देख सकते हैं।
आगे अगर हम निफ्टी फिफ्टी के फ्यूचर की ओर रुख करते हैं तो ये अभी के करंट लेवल से लगभग साठ पॉइंट के आसपास अपसाइड में मूव कर रहा है। तो कल अगर ग्लोबल इंडाइसेस डाउन साइड में क्लोज होते हैं तो हमें मार्केट में फिर से एक गिरावट देखने को मिल सकता है। आगे अगर हम फॉरेक्स मार्केट की ओर रुख करते हैं तो हम इंडियन रूपी को डॉलर के मुकाबले इकहत्तर पॉइंट एक आठ नौ के लेवल पे मूव करता हुआ देख सकते हैं। ये अपने फाइव मिनट के कैंडल में मूविंग एवरेज और इंडिकेटर्स में स्ट्रॉन्ग सेल कॉल को जनरेट कर रहा है। इस वजह से कल ये लेवल इकहत्तर के नीचे आ सकते हैं। आगे अगर हम निफ्टी फिफ्टी के टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो आज इसने एक बेरिश कैंडल का फॉर्मेशन किया है और हम इसके आर एस आई इंडिकेटर में भी एक डाउन ट्रेंड को देख सकते हैं जो कि कल और भी ज़्यादा कंटिन्यू रह सकता है। अगर हम इसके ऑप्शन चेन डेटा की ओर रुख करते हैं तो यहाँ पे आप इसके पुट साइड में करंटली टेन थाउजेंड एट हंड्रेड के लेवल्स पे five point two six lakhs put contracts को अनवाइंड होता हुआ देख सकते हैं। तो अभी के लिए टेन थाउजेंड एट हंड्रेड का लेवल्स टूटता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो हमें इसके नीचे जो लेवल में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स दिखाई दे रहा है वो है टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लेवल और इस लेवल पे हमें twenty two lakhs ninety three thousand open interest contracts देखने को मिल रहा है। तो हम कल के लिए टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के लेवल्स को एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल के रूप में देख सकते हैं। आगे अगर हम कॉल साइड की ओर रुख करते हैं तो हम currently ten thousand nine hundred के लेवल्स पे twenty eight lakhs twenty nine thousand six hundred seventy five open interest contracts को देख पा रहे हैं। इस लेवल पे हमें one point five nine lakhs call contracts add होता हुआ भी दिख रहा है। इसलिए हम कल के लिए टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के लेवल्स को एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल के रूप में देख सकते हैं। आगे अगर हम बैंक निफ्टी के टेक्निकल चार्ट की ओर रुख करते हैं तो आज इसमें भी एक जबरदस्त गैप अप ओपनिंग देखा गया था, लेकिन ये उसके नीचे क्लोज हुआ है। इस वजह से हमें एक बेरिश कैंडल देखने को मिल रहा है। हम इसके आर एस आई इंडिकेटर में भी डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू होता हुआ देख सकते हैं। आगे अगर हम इसका ऑप्शन चेन डेटा की ओर रुख करते हैं तो हम इसके पुट साइड में करंटली twenty six thousand five hundred के लेवल्स पे सबसे ज़्यादा five lakh seventy eight thousand eight hundred forty open interest contracts को देख सकते हैं। इस वजह से हम कल इस लेवल को एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल के रूप में देख सकते हैं। आगे अगर हम कॉल साइड में चेक करते हैं तो हम करंटली ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के लेवल्स पे six point three three lakhs open interest contracts को देख पा रहे हैं। इस लेवल पे हमें one point zero seven lakh call contracts add होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। इस वजह से हम कल के लिए ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के लेवल्स को एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल के रूप में देख सकते हैं।